बढ़ सकता है पाम तेल का आयात दरसर इंडोनेशिया ने 16-31 सक्तूबर तक कच्चे पाम तेल का संदर्व मुल्य 792 डोलर पती टन से घटाकर 713.89 डोलर पती टन पर सेट कर दिया है सीपियों के नई रिफ्रेंस के भाव से पाम तेल का एक्सपोट टैक्स 3 डोलर पती टन होगा जो पिछले रिफ्रेंस भाव 33 डोलर से कम है ऐसे में भारतिय बजारों में आगे पाम तेल के आयात में और ब्रोतरी की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता उधर स्थानिय बजारों में उपर के दामों पर सोया तेल में खरीदारी कमजोर रहने से भाव में आची गिरावट देखने को मिल रही है इंदोर में भी सोया तेल घटकर 1265 से 75 पर प्रती 10 किलो के भाव पर पहुँच गया है दूसरी और अमेरिका में फसलों की कटाई का दबाव देखने को मिल रहा है सीबोट सोया बीन के भाव में भी पिछले हफ़ते गिरावट देखने को मिली चीन द्वारा अमेरिका से 5 लाग टन नई सोया बीन की खरीदी की रिपोर्टों के बाव जूद भी कीमतों में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है उदर प्लांटों की सोया बीन में खरीदी जोर अपर बनी हुई है जबकि आवग जैसी होनी चाहिए वैसी नहीं है प्लांट खरीदी भाव नीचे में 5150 और उपर में 5300 रुपे तक फिलाज देखने को मिल रहे है कर दो देखने को मिल रहे है